नमस्कार, Next9news देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है सांसद बृजभूषण शरण सिंह को लेकर। बता दें कि बृजभूषण शरण सिंह की मुश्किलें लगातार बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। दावा किया जा रहा है कि अब POCSO Act मामले में बृजभूषण शरण सिंह की गिरफ्तारी लगभग तय मानी जा रही है। दरअसल इस मामले में पिछली सुनवाई में कोर्ट ने सीधे-सीधे नाबालिग पहलवान और उसके पिता को एक नोटिस भेजा था। नोटिस के मुताबिक जज के सामने नाबालिग पहलवान और उसके परिवार को अपना बयान दर्ज करवाना था। दरअसल आपको बता दें कि बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ देश के कई दिग्गज पहलवान यहां पर अगर बात करें तो प्रदर्शन करते हुए दिखाई दे रहे थे। यौन शोषण के आरोप बृजभूषण शरण सिंह पर लगे हुए थे और 15 जून को इस मामले में Chargesheet दाखिल हुई, यानी कि जो 6 बालिग पहलवानों के आरोपों की जो एफआईआर थी उसमें Chargesheet दाखिल हुई और POCSO Act में बृजभूषण शरण सिंह को क्लीन चिट मिल गई, क्योंकि आखिरी वक्त पर पहलवान खिलाड़ी जिसे नाबालिग बताया जा रहा था उसने अपने बयान को बदल दिया और इसी के चलते बृजभूषण शरण सिंह को इस मामले में क्लीन चिट मिल गई, जिसके बाद कहीं ना कहीं ऐसा लगने लगा कि बृजभूषण शरण सिंह का के खिलाफ जो पहलवानों का आरोप है वो धीरे-धीरे कमजोर पड़ता हुआ दिखाई देगा। लेकिन आपको बता दें कि कोर्ट ने इस मामले में भी अभी पूरी तरह से बृजभूषण शरण सिंह को राहत नहीं दी है। इस मामले में बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ 1 अगस्त को सुनवाई होगी। जी हां, POCSO Act मामले में नाबालिग पहलवान और उसके पिता को अपना बयान दर्ज कराना होगा। ऐसे में जज के सामने पहलवान को और उसके परिवार को यह भी बताना होगा कि आखिरकार सुनवाई से या Chargesheet दाखिल होने से कुछ समय पहले आखिरकार क्यों बयान को बदला गया। दावा यह भी किया जा रहा है कि बृजभूषण शरण सिंह के करीबियों द्वारा नाबालिग पहलवान को धमकाया गया और जिसके चलते बयान बदल दिया गया। हालांकि इस पूरे दावे में कितनी सच्चाई है इसे लेकर के कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन आपको बता दें कि यहां पर 1 अगस्त को सुनवाई होनी है। पटियाला हाउस कोर्ट में नाबालिग पहलवान और उसके परिवार का बयान दर्ज होगा, जिसे लेकर लगातार यह कहा जा रहा है कि अभी कोर्ट ने POCSO Act मामले में बृजभूषण शरण सिंह को क्लीन चिट नहीं दी है। 1 अगस्त को यह तय होगा कि POCSO Act मामले में नाबालिग पहलवान ने जो बयान बदला है, क्या उससे कोर्ट सीधे-सीधे अगर बात करें तो यहां पर अगर बात करें जिस तरीके से क्या इस बयान से कोर्ट सीधे सीधे सहमति रखता है? क्या कोर्ट पहलवान के बदले हुए बयान पर भरोसा जता पाएगा? क्या विश्वास नाबालिग पहलवान कोर्ट के सामने ये जता पाएगी या अपने लिए हासिल कर पाएगी कि जो वो कह रही है बृजभूषण शरण सिंह को लेकर वो सच है, या फिर वाकई में धमकी देने वाली, धमकाकर डराकर बयान बदलने वाली बात जो है वो सच साबित हो जाती है? हालांकि इस पूरे मुद्दे को लेकर आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है, कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें और बाकी ऐसी खबरों के लिए आप सभी देखते रहिए Next9news।